सभी को राधे राधे। आज हम लोग हाथों के माध्यम से कुछ ऐसे संकेतों पर बात करेंगे जो कि पॉलिटिक्स की लाइन में या फिर सफल राजनेता बनने के लिए बहुत ही आवश्यक होते हैं। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं। जीवन रेखा, मस्तिष्क रेखा, हृदय रेखा। तो आज के टॉपिक का जो पहला पॉइंट है वो बहुत ध्यान से समझिए। तो वो ये है कि ये जो आप शेप देख रहे हैं ये ब्रॉड होनी चाहिए। ब्रॉड का मतलब कि ऐसी शेप होनी चाहिए जैसे कि आपने समुद्र के पास में लाउंज चेयर्स देखी होंगी या स्विमिंग पूल के पास में, तो ये ऐसे आती हैं और फिर ये सिरा थोड़ा सा ऐसे बन जाता है। हमें ऐसा नहीं चाहिए, ये एल शेप में नहीं चाहिए। ठीक, ये जितना ज़्यादा पीछे चला जाएगा आपका अंगूठा, मतलब कि अंगूठे में लचीलापन होगा तभी वो पीछे जाएगा, वरना ऐसा अगर है तो प्रगति के चांसेस थोड़े से वीक रहते हैं। ये जितना ज़्यादा पीछे जाएगा उतना अच्छा है। ठीक, तो ये आपका ब्रॉड होना चाहिए ये एरिया। इससे होता क्या है वो जान लीजिए। ये जितना ज़्यादा ब्रॉड होगा या बड़ा होगा तो ऐसे लोग आलोचनाओं को बर्दाश्त करने की क्षमता जो होती है इनकी बहुत अच्छी होती है। ये सुन सकते हैं और उसको अनसुना करके अपने मार्ग पर आगे बढ़ जाते हैं, जो कि पॉलिटिक्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी बात है, क्योंकि पॉलिटिक्स में सबसे ज़्यादा आलोचनाएं सुननी पड़ती हैं। लेकिन उसके बाद भी जो एक सफल राजनेता होता है वो उन बातों को दरकिनार करके आगे बढ़ जाता है। तो ये क्वालिटी यहाँ से मिलती है। ठीक, अब दूसरा जो पॉइंट है वो समझ लीजिए। तो आपकी जो सबसे छोटी उंगली है उसके ठीक नीचे यहाँ पर मरकरी माउंट या बुध पर्वत होता है। ठीक, इसको ड्रॉ कर देते हैं। ये बुध पर्वत है। यहाँ से एक लाइन निकलती है ऐसे, तो वो लाइन यहाँ से जा सकती है या हमने ऐसे बना दी है, उसकी कोई वो नहीं है, सिर्फ समझाने के लिए आपको। तो ये जो लाइन है ये जितनी ज़्यादा पतली होगी, थिन होगी, उतना ही आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। ये लाइन मोटी ना हो और टूटी फूटी ना हो जगह जगह से। बाकी इसको टच करे, मस्तिष्क रेखा को टच करे, वो मैटर नहीं है। ठीक, तो इससे क्या होता है, इससे ये होता है कि ऐसे लोग कुशल वक्ता होते हैं, उनकी जो वाणी होती है उसमें एक प्रकार से अट्रैक्शन आ जाता है। जैसे कि हारी हुई बाजी भी अगर ऐसे लोग मंच पर भाषण दे देते हैं तो उस बाजी को जीत जाते हैं। ठीक, तो ये उस बात के लिए बहुत आवश्यक है। तीसरा जो अपना पॉइंट है वो है आपकी सनलाइन।
तो सन लाइन आपकी मरकरी लाइन को टच होनी चाहिए, ये बहुत ज़रूरी सी बात है। और ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि प्रसिद्धि जो है ये ही लाइन दिलवाती है आपको पॉलिटिक्स में। ये पॉइंट तो है ही, ये संगम है एक प्रकार का कई सारी बातों का, एक सफल राजनेता के रूप में पहचान बनाने के लिए, ठीक। तो दूसरा पॉइंट, तीसरा ये हो गया। अब क्या है, आपका जो जुपिटर माउंट है, यानी कि आपकी इस फिंगर के नीचे यहाँ पर गुरु पर्वत होता है, जुपिटर माउंट, तो यहाँ पर एक स्टार का साइन होना चाहिए। अगर वो सिक्स्थ फेस है तो बहुत अच्छा रिजल्ट देता है ये ऐसे। और स्टार में एक चीज़ समझ लीजिए कि स्टार जो अच्छा वाला होता है वो ये ऐसे होता है और ये ऐसे, मतलब कि जो क्रॉस का बिंदु है वो सारी रेखाओं का सेम होना चाहिए। ये स्टार तब सुफलदायी है। जैसे कि मान लीजिए ऐसा बना है और एक लाइन ऐसे गई थोड़ा नीचे से, तो ये स्टार उतना अच्छा फल नहीं देता है। केंद्र बिंदु एक होना चाहिए रेखाओं के कटान का, ठीक। तो अब ये हो गया। अब सबसे जो लास्ट बात है वो ये कि हर उंगली में पोर होते हैं, जैसे ये, ये और ये। तो आपकी जो ये गुरु वाली उंगली है जुपिटर माउंट के ठीक ऊपर वाली, इसको इंडेक्स फिंगर बोलते हैं। तो इसका जो ये बीच वाला पार्ट है ये बाकी के पोरों से थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए। ये जैसे हमने पहले से बना दिया है इसमें कि ये पेड़ पोर भी छोटा है, ये पोर भी छोटा है, तो इन दोनों का जो संगम है, मतलब कि इस पोर के बड़े होने का और यहाँ पर स्टार साइन होने का, तो ये बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी बना देते हैं ये दो चीज़ें मिलके, जो कि आगे मतलब ऐसा व्यक्ति सोचता ही रहता है कि अपनी उन्नति के लिए हमें क्या करना चाहिए। वो प्रतिदिन ये सोचता है, प्रतिदिन क्यों प्रति घंटे हम कहेंगे कि वो हमेशा उन्नति के बारे में ही सोचता रहता है, उसके लिए क्या प्रयास करने होते हैं, क्या कैसे करना है, सिर्फ इस बात पर वो सोचता ही रहता है। तो ये आपके चीज़ें हो गई। अब क्या है, अब बात करते हैं सबसे लास्ट पॉइंट की। तो आपकी भाग्य रेखा जो है वो ठीक होनी चाहिए। अगर वो टूटी फूटी भी है तो भी आज के टॉपिक पर चल जाएगी, क्योंकि बाकी की चीज़ें अगर हैं तो भाग्य रेखा अगर टूटी फूटी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बाकी साइंस का फल आपको मिल के दे देगा, ठीक। तो ये है आपकी राइट पाम। सेम यही आपका जो कुछ भी राइट पाम में बना, लेफ्ट पाम में भी बनना चाहिए, तब इस पूरे से पूरे मतलब जो चिन्हों का फल है पूरा मिलता है और आपकी पहचान एक सफल राजनेता के रूप में बनती है। तो उम्मीद है आप समझ गए होंगे। आज के लिए बस इतना ही। राधे राधे।